दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे transformer का यूज़ क्यों किया जाता है, प्राइमरी कॉइल क्या है, सेकेंडरी कॉइल क्या है, आयरन कोर क्या होता है। लेकिन उससे पहले आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नोटिफिकेशन बेल नहीं दबाया है, तो जल्दी से ये प्रोसेस कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितना हो सके उतना शेयर कीजिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। जब पावर हाउस से इलेक्ट्रिक पावर आता है तो इस टावर के थ्रू ही आता है, जिसे वेस्ट टावर कहते हैं। इस टावर में इतना कैपेसिटी होता है, लगभग 11000 वोल्ट से 33000 वोल्ट करंट तक आसानी से संभाल सकता है। फिर यही करंट इलेक्ट्रिक ट्रांसफ़र लाइन से सीधा transformer से कनेक्टेड होता है। Transformer से निकला वायर सीधा पोल से कनेक्टेड होता है। फिर ऐसे ही पोल के थ्रू लाइन गांव-गांव, शहर शहर पहुंचाया जाता है। इतना हम समझ चुके हैं। अब transformer क्यों यूज़ किया जाता है ये जान लेते हैं। Transformer को वोल्टेज कम करने के लिए यूज़ किया जाता है, वोल्टेज बढ़ाने के लिए या कम करने के लिए। इसका बेस्ट एग्जाम्पल स्टेबलाइजर है, जिससे हम मैनुअली बड़ी ही आसानी से वोल्टेज बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं। लेकिन transformer वोल्टेज कम कैसे कर लेता है, ये भी तो जानना ज़रूरी है। चलिए transformer के अंदर घुसते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, यह हमारा प्राइमरी और सेकेंडरी कॉइल है। यह हमारा transformer का केस है जो हमारे सारे पार्ट्स को कवर करके रखता है। ये आयरन कोर है, ये लोहा का पत्ती होता है जिसे मिला मिला के मोटा कर लिया जाता है। इसी के एक एंड पे प्राइमरी कॉइल को बिल्ड किया जाता है। प्राइमरी कॉइल बिल्ड करने के लिए कॉपर वायर से एक एंड पर बाइंडिंग किया जाता है। सबसे पहले मेन लाइन इसी में इंटर करता है, फिर उसके बाद सेकेंडरी कॉइल का बाइंडिंग किया जाता है, फिर उसके बाद करंट सेकेंडरी कॉइल में जाता है। आप लोग एक चीज़ गौर किए होंगे, प्राइमरी कॉइल में कॉइल का नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा है और वहीं सेकेंडरी कॉइल में नंबर ऑफ टर्न्स कम है। प्राइमरी कॉइल में लगभग एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ नंबर ऑफ टर्न्स है और वहीं सेकेंडरी कॉइल में एक दो तीन चार, चार ही नंबर ऑफ टर्न्स है। ऐसा इसलिए है क्योंकि हमें वोल्टेज को ज़्यादा से कम करना है। अगर वहीं अगर हमको वोल्टेज को कम से ज़्यादा करना होगा तो हम प्राइमरी कॉइल में नंबर ऑफ टर्न्स कम रखेंगे और वहीं सेकेंडरी कॉइल में नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा रखेंगे। तो उम्मीद है आप लोग समझ गए होंगे transformer का यूज़ क्यों किया जाता है और transformer कैसे काम करता है। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए और मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।